ब्लग तो यू बाई माई लेवन सेर्कल, विन फिर्स प्राइज वन क्रोर, डाउड दाउड अपना और इस बीच, फॉर्मर इंडिन सेलेक्टर MSK प्रसाद ने टीम इंडिया को पुरानी गलती ना दोरान की सला दी है रोहेट अन कंपनी को MSK प्रसाद ने प्लेइंग 11 को पहले ना चुनने की सला दी है उन्होंने कहा अस्ट्रेलिय के खिलाग के लिए जाने वाले फाइनल मुकाबले में स्पिन गेन बाज अच्छी भूमी का आदा कर सकते हैं लेकिन टीम को वक्त और कंडिशन के हिसाब से फैसला करना चाहिए इससे पहले 2021 के WTC फाइनल में भारते टीम का दो स्पिनर्स को चुनना भाड़ी पर गया था ऐसे में टीम इंडिया को आखरी वक्त में फैसला करना चाहिए प्रसाद ने रिशब पंद को लेकर भी अपनी राय रखी और कहा है कि पंद एक ऐसे खिलाड़ी है जिनकी जगा कोई नहीं पूरी कर सकता है जहां केस भरत और इशान किशन को लेकर डिबेट चल रहा है कि आखिर कौन होगा इंडियन टीम का WTC फैनल में विकेट कीपर प्रसाद ने अपनी उपिनियन्स भी जाहिर की है कहा केस भरत को चुनना सही फैसला होगा लेकिन हास का विदेश में हो रही सिरीज में पंध की जगा बना वाकई मुश्किल है पूरी टीम इंडिया में कोई और विकेट कीपर नहीं है जिसने इंगलेंड, औस्ट्रेलिया और दक्षिन अफ्रीका में शतक लगाए हो आपको ऐसी विकेट कीपर की ज़रत होगी जो 100 ओवर तक फिट रहें और अच्छा करें ये टेस मैच है और हमें इस पहलूप से सोचने की ज़रत है एक इंटिवी के दोरान पूर सेलेक्टर ने आगे कहा हमने दो स्पिनर और तीन तेज गेंबास चुने थे लेकिन बारिश आए और हमें अपनी योजना में बतलाव करना चाहिए लेकिन हम अंतिम प्लेंग 11 पर ही डटे रहे लेकिन अब ये बात दीद गई है तो साथ में आगे कहा दोवल में ये सब परिस्थितियों पर निर्भर करता है पेच और परिस्थितियां काफी एहम है हम नहीं जानते हैं कि 5 दिनों में परिस्थितियां कैसी होंगी लेकिन हमें पहले से अनुमान नहीं लगाना चाहिए और पर इस्ट्यो को समझ कर ही फैसला करना चाहिए